हेलो दोस्तों, उपस्थित एक नया वीडियो लेकर। आज मैं PNB का आपको केवाईसी कैसे भरना है उसी के बारे में बताने वाला हूँ। हर एक पॉइंट को डिस्कस करूँगा, एक एक पॉइंट के बारे में बताने वाला हूँ, जिससे कि आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन न रहा न रहे केवाईसी फॉर्म भरते समय। तो आइए चलते हैं वीडियो पर। अगर आपको आपके अकाउंट का केवाईसी करवाना है तो आपको तीन कागज़ ले जाना ज़रूरी होता है। एक तो आप आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी ले जाइए, एक पैन कार्ड का फ़ोटोकॉपी ले जाइए और एक केवाईसी फॉर्म होता है। ये केवाईसी फॉर्म आपको बैंक में मिलेगा, बैंक में फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, आप वहाँ से ले सकते हैं। तो वहाँ जो मिलता है बैंक में उसमें कुछ ही पॉइंट दिया रहता है, उसके बारे में आपको भरना होता है और वो जमा कर देना होता है। लेकिन मैं जो आपको केवाईसी फॉर्म भरने का तरीका बताऊँगा उसमें थोड़ा सा ज़्यादा पॉइंट दिया हुआ रहेगा। आप पूछोगे कि इसमें ज़्यादा क्यों है, तो इसमें इसलिए ज़्यादा है कि क्योंकि इसमें सारे पॉइंटों को डिस्कस किया गया है। अर्थात अगर कोई विदेशी आके भरता है, कोई अगर शहरी भरता है, कोई ग्रामीण भरता है, तो सारे के बारे में बताया गया है। तो उसी को काट छाँट के बैंक अलग अलग जोन में अलग अलग बनाती है केवाईसी फॉर्म अपने अपने हिसाब से। तो ये जो केवाईसी फॉर्म है ये मैंने क्रोम ब्राउज़र से डाउनलोड किया है, जिसका लिंक मैं नीचे दे रखा हूँ, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उस केवाईसी में जितनी भी जानकारी मांगी गई है और जहाँ जिसमें मैं अभी बता रहा हूँ सेम टू सेम वही रहेगा, बस कुछ कुछ पॉइंट उसमें नहीं रहेगा। तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये केवाईसी फॉर्म आप देख लेते हैं कि कैसे भरा जाता है तो वो केवाईसी फॉर्म आप आसानी से भर सकते हैं। तो आइए चलते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे केवाईसी फॉर्म भरना है। देखिए केवाईसी फॉर्म कुछ इस तरह का रहता है, ये चार पेज का रहेगा। तो इसको मैं थोड़ा सा कट कट करके जूम करके दिखाऊंगा, जिससे कि आप अच्छी तरह से जान लें कि कौन सी में क्या भरना है। क्योंकि इससे मैं अगर चारों पेज को एक ही तरह से बताऊं तो फिर छोटा दिखेगा और आपको अच्छा से समझ में भी नहीं आएगा। तो इसको थोड़ा सा हम कट करके जूम कर दे रहे हैं। देखिए जूम करने के बाद सबसे पहला जो आता है उसमें कस्टमर लिखा हुआ है, customer master form know your customer, अर्थात केवाईसी के बारे में बताने जा रहा है। उसके नीचे आपका जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि जो स्टार वाले ब्लैंक है उसी को आपको सिर्फ भरना है। तो आपको बताते हैं, सबसे पहला जो है एप्लीकेंट टाइप दिया हुआ है। अगर आप नए हैं तो आप नए वाले में टिक करेंगे, टिक करेंगे, और अगर आप पुराने वाले हैं तो पुराने वाले में, अर्थात एग्जिस्टिंग में आप टिक टाइप टिक करेंगे। तो आप पुराने वाले होंगे तो आप एग्जिस्टिंग में टाइप कीजिए। और और सब में तो मैं देख नहीं रहा हूँ स्टार, तो इसलिए इन लोगों इस सबको भरना नहीं है। तो नीचे चलते हैं और पर्सनल डिटेल्स जो कि मैं दूसरे भाग में बताया हूँ, तो दूसरे भाग को थोड़ा सा मैं दिखा दे रहा हूँ। देखिए कुछ इस तरह का रहेगा। इसमें आपको सबसे पहला नेम भरना है, यानी जिसके नाम से आपको केवाईसी करना है, जिस भी अकाउंट का उसका नाम डाल दीजिए, जिसके नाम से अकाउंट है। मेडन नाम, अगर महिला कोई भर रही है तो महिला का जो शादी से पहले का जो नाम होता है वो कुछ और होता है, और शादी के बाद क्या होता है, हिंदुओं में ज़्यादातर में देवी लग जाता है, जिसके कारण उसका नाम बदल जाता है।
तो इसीलिए जो शादी से पहले का जो नाम होगा वो नाम आपको लिखना है। उसके बाद उसके पिता का नाम लिखना है और स्पाउस नाम, अगर पुरुष का नाम भी है तो पुरुष का नाम भी ऐसे ही होता है, शादी से पहले उसका कुछ और नाम रहता है और शादी के बाद कुछ और नाम हो जाता है, तो वो लिख देना है आपको। उसके बाद मदर नाम, माता का नाम लिख दीजिए। गार्जियन के रूप में किसी का नाम आप डाल दीजिए, जो आपको, जिसको आप गार्जियन के रूप में चाहते हैं उसको आप नाम डाल डाल दीजिए। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए। उसके बाद जेंडर डाल दीजिए, बगल में लिखा हुआ है, जो आप मेल हैं तो मेल में क्लिक कीजिए या फीमेल है तो फीमेल में क्लिक कीजिए। उसके बाद मार्टियल स्टेट है, अगर आप विवाहित हैं तो मैरिड में कीजिए, अगर अविवाहित, अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो अनमैरिड में कीजिए। नेशनलिटी में आप इंडियन सेलेक्ट कीजिए अगर भारतीय हैं, अगर अदर कोई दूसरे देश के हैं तो आप अदर सेलेक्ट करके कर सकते हैं। उसके नीचे चलते हैं, क्योंकि देखिए मैं जिस बता रहा हूँ वो सिर्फ उसमें सिर्फ स्टार लगा हुआ है, यानी स्टार वाले को ही मैं बताने जा रहा हूँ। अब रेसिडेंटल स्टेट है, यानी कि आप अपना जो पते के बारे में लिखना चाहते हैं वो कहाँ का देना चाहते हैं, आप अपना इंडिविजुअल देते हैं या आप नॉन रेसिडेंट, आप इंडिया, इंडिया नॉन इंडिया के हैं तो वो देना चाहते हैं, या फॉरेन हैं तो फॉरेन का दीजिए, यानी विदेशी हैं तो विदेशी में क्लिक कीजिए, अगर आप इंडियन हैं तो रेसिडेंट इंडिविजुअल में आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद सैलरी के बारे में देखिए, इसमें भी स्टार लगा हुआ है तो बस सिर्फ एक इसमें कोई भर देना है। सैलरी का तो आप लेवल का जॉब में है या डिफेंस में है या रेलवे में है या स्टेट गवर्नमेंट में है या कुछ में भी नहीं है, अदर हैं तो आप अदर में क्लिक कर दीजिए। सेल्फ एम्प्लॉयड में आप प्रोफेशनल या डॉक्टर या सी ए सी एस हैं, I T consult कुछ भी हैं या ये हैं तो इसमें क्लिक कीजिए, नहीं तो आप अदर में क्लिक कर दीजिए। उसके नीचे बिजनेस अदर ये सब में कुछ भरने का रहता नहीं है। उसके बाद एनुअल इनकम जिसमें स्टार लगा हुआ है तो इसमें इनकम एनुअल इनकम में आपका कितना इनकम है वो भरिए। अगर साठ हज़ार से नीचे है तो आप साठ हज़ार वाले में क्लिक कीजिए, अगर साठ से एक लाख के बीच में है तो आप उस पर क्लिक कीजिए, या एक से पाँच का बीच में है तो आप उस पर क्लिक कीजिए, या पाँच पाँच से पंद्रह लाख के बीच का है तो उस पर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद फिर नीचे चलते हैं, कैटेगरी दिया हुआ है, आप कौन से कास्ट में हैं, जनरल हैं या ओबीसी या एससी या एसटी, जिसमें भी हैं आप उसके बगल में आप क्लिक कर दीजिए। कस्टमर टाइप दिया हुआ है, यानी आप कौन से में माइनर या सीनियर सिटीजन, सीनियर सिटीजन जो होता है वो पैंसठ साल के ऊपर के जो भी होते हैं, साठ साल के, सॉरी साठ साल के बाद जो भी होते हैं वो सीनियर सिटीजन आ जाते हैं, तो सीनियर सिटीजन आप क्लिक कर सकते हैं। माइनर अगर आप अठारह साल से नीचे गए तो माइनर में क्लिक कीजिए, या जनरल है सेविंग अकाउंट या अठारह के बाद जो भी होता है वो जनरल में आता है तो आप जनरल में क्लिक कर सकते हैं। या इलिटरेट और शिक्षित जो भी हैं आप, या ब्लाइंड या अंधा हैं तो आप वो कीजिए, फिजिकली हैंडीकैप अगर विकलांग है तो विकलांग में क्लिक कीजिए। उसके बाद जो अगला है जो कि मैं अगले भाग में दिखा दे रहा हूँ आपको, पैन कार्ड नंबर डालना है। दूसरे नंबर पैन कार्ड, तो पैन कार्ड नंबर उसमें आप डाल दीजिए। तीसरे नंबर में बताया गया है Aadhaar and K Y C details, तो आधार नंबर आपको डालना ही है क्योंकि इसमें भी स्टार लगा हुआ है। उसके बाद कह रहा है अगर आप नीचे लिखा हुआ है ई के वाई सी रेफरेंस नंबर, तो इसका मतलब हुआ है कि आधार का रेफरेंस नंबर मांग, इनरोलमेंट नंबर मांगा जा रहा है। मतलब जब भी आप आधार कार्ड खुलवाते हैं तो क्या होता है कि तुरंत तो आधार कार्ड मिलता नहीं है, अगर नए नए हैं तो इनरोलमेंट नंबर मिलता है उसके तुरंत बाद, यानी जो ही आप आधार कार्ड खुलवाते हैं त्यों ही तो इनरोलमेंट नंबर आपको भर देना है, वो मांगा जा रहा है। चौथे नंबर में मांगा जा रहा है कि proof of identity and या प्रूफ ऑफ एड्रेस, तो आपको इसमें एड्रेस के बारे में डालना है कि अगर इसमें उससे ऊपर लिखा हुआ है कि अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो पैन कार्ड के बदले क्या दे सकते हैं। तो पैन कार्ड के बदले आप जो भी इसमें देखिए मांगा जा रहा है, passport number, driving licence, voter ID card या नरेगा जॉब कार्ड जो भी है उसका डॉक्यूमेंट नंबर लिखिए, डेट ऑफ इश्यू लिखिए और डेट ऑफ एक्सपायरी लिखिए, ये सारा आपको डाल देना है। तो इस तरह से ये हुआ। और उसके बाद अगले पार्ट में चलते हैं तो इसमें आपको एड्रेस भरना होता है। एड्रेस एज पर आधार भरना है, परमानेंट या करस्पॉन्डेंस। तो परमानेंट का मतलब हुआ है कि जो आपका जन्मभूमि है वो परमानेंट हो गया, और करस्पॉन्डेंस मतलब जन्मभूमि को छोड़कर कहीं लोग कमाने चले जाते हैं, कहीं जॉब करने चले जाते हैं, तो वो वहाँ का करस्पॉन्डेंस हो गया है। तो दोनों अगर आपका सेम है तो सेम में क्लिक कीजिए और उसके बाद भर देना है। एक भर दीजिए इसमें तो दोनों काम कर जाएगा। तो आपको आधार के अनुसार आपका अपना एड्रेस भरिए, विलेज का नाम भरिए, पोस्ट नाम भरिए, उसके बाद आप अपना डिस्ट्रिक्ट भरिए और पिन कोड भरिए। ये सारा कुछ भर देने के बाद आपको नीचे चलना है। वो चारों एक ही चीज़ है, एड्रेस में ही आता है, तो कोई दो कीजिए सेलेक्ट, तीसरे चौथे नहीं भरना है। छठे नंबर पर चलते हैं जो कि अगले पार्ट में है। कॉन्टैक्ट डिटेल देना है, अपना मोबाइल नंबर आप डाल दीजिए जो रजिस्टर्ड किए हुए हैं अपने अकाउंट में, और इसके अलावा कुछ भी डालना नहीं होता। अगर ईमेल आईडी आपने अकाउंट में रजिस्टर्ड किया है तो ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको उसके बाद नीचे चलना है और उसके बाद देखिए स्टार लगा हुआ नहीं है तो उसमें कुछ नहीं करेंगे। आठवें नंबर में स्टार लगा हुआ है तो आठवें नंबर वाला पे हम लोग एक बार देख लेते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। देखिए I declare that I enjoy the credit facility, इसमें क्लिक कर देना है कि इसमें ये बताना होता है कि जो मैंने जो इस बैंक का क्रेडिट फैसिलिटी का मैं उपयोग कर रहा हूँ, तो वो आप कर रहे हैं तो क्लिक कीजिए। अगर डिपॉजिट या क्रेडिट फैसिलिटी दोनों आप उपयोग कर रहे हैं तो दोनों पर क्लिक कीजिए। उसके बाद अपना बैंक नंबर, बैंक का नाम लिखिए, ब्रांच का नाम लिखिए, बैंक, और उसके बाद टाइप ऑफ अकाउंट लिखिए, अकाउंट नंबर लिखिए और लिमिट कितना है वो लिख दीजिए। उसके बाद नौवें नंबर में कोई स्टार लगा हुआ नहीं है तो उसको क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद चलते हैं तो उसके बाद देखिए दसवें नंबर पर एप्लीकेशन डिक्लेरेशन, इसमें बताया गया है कि जो भी मैंने इसमें भरा है मैं अपने जो नॉलेज था उसके अनुसार भरा है। अगर इसमें कोई गलती है तो आप मेरे मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी है उस पर आप मुझे सेंड कर सकते हैं, उसको मैं पुनः दोबारा सही करके आपके पास भेज भेजूँगा या लगाऊँगा। तो इस तरह से इसमें यह बताया गया है। तो उसके नीचे उसके बाद आपको सिग्नेचर करना है, जो आप जिसके नाम से आप फॉर्म भरा गया उसका सिग्नेचर कर दीजिए, डेट लिख दीजिए और प्लेस जहाँ से भर रहे हैं वो लिख दीजिए। इस तरह से ये भर के आपको वो दोनों कागज़, पैन कार्ड का जीरोक्स और आधार कार्ड का जीरोक्स लगा करके आप मैनेजर के पास जमा कर दीजिए। संभवतः दो से तीन दिन के अंदर आपका केवाईसी हो जाता है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।